हेलो एवरिवन इस वीडियो में हम लोग मॉडर्ण हिस्टे के क्वेशन को कवर करेंगे मिसलेनियस के क्वेशन को कवर करेंगे और इसके साथ इसे वीडियो में हम लोग वॉल्ड हिस्टे के क्वेशन को कवर करेंगे यानि इस एक वीडियो में पूरे आधुनिक भारत के chapter wise प्रशनों को cover किया गया है विवित को cover किया गया है और विश्व इतिहास के जो प्रशन एक दिवस्य परिक्षाओं में पूछे जाते हैं उन प्रशनों को इसमें लिया गया है और यह जो प्रशन है यह पूरे ही प्रशन अगर आप लूसेंट पढ़ लेते हैं तो यह पूरे ही प्रशन लूसेंट की है और इसमें जो solution है यह solution आपकी NCRT के solution है तो यह जितनी भी question है यह fact वाले question है और fact question आपकी one day examination में जिस तरीके से पुछे जाते हैं बिल्कुल वैसे question है और यह सारी एक दिवस्य परिक्षाओं के लिए जहां पर आपके modern history vivid और विश्व इतिहास पुछे जाते हैं उन सारी परिक्षाओं के लिए बहुत ही जाद है अगर इससे बाहर आपको कुछ पढ़ने की जरुवत पढ़ेगी तो वह है परिक्षाओं जिसमें के पिछले 30 वर्सों question को cover किया गया है क्योंकि अगर repeated question पुछ जा सकते हैं तो यहां से पुछे जा सकते हैं इसके बाद GSGK के लिए आपको कुछ भी पढ़ने की जरुवत चप्टर है यूरोप वासियों का आगमन यूरोपियनों का आगमन question है यूरोपियनों में से कौन स्वतनता पूर्व भारत में व्यापारी की रूप में सबसे अंत में फ्रांसिसी आये था भारत का बादश्रा उस समय कौन था जब डिटेन की East India Company के स्थापना हुई थी उ अब एक इस तरह की question पूछा जाता है कि लंदन में British East India Company के गटने की समय भारत में कौन बादश्रा था अकबर था next question है भारत में फ्रांसिसी आयों ने सबसे पहले कहां पे कार खाना लगाय था सूरत में कौन सा युधर निर्नायक युध था जिसमें की फ्रांसिसी हार गय थे और अंग्रेजु की सरवुष्टा इस्थापित हो गई थी वो निर्नायक युध था वांडी वाश का युध वांडी वाश का युध कब हुआ था 1760 में हुआ था पुर्दिगालियों के पहली फेक्टरी कालिकट में 1500 इस्थापित किया था पहली फेक्टरी कालिकट में वासको डिगामा ने इस्थापित किया था डच्छो ने अपनी पहली फेक्टरी 1605 में कहां पे इस्थापित की मसूली पटना में किया था British East India Company का प्रथम गवर्नर कौन था? इसमित था प्रथम गवर्नर इसे जहागी ने खान की उपाधी दिय थी जहागी ने Hawkins को खान की उपाधी दिया था खान की उपाधी से समानित किया था प्रथम करनाटक युद का ततकालिन कारण क्या था? ततकालिन कारण था प्रथम करनाटक युद का अंग्रेजों दोवारा फ्रांसी से जहाजों का अधीग रहे अब ये question हमेशा पूछा जाता है कि उस छेतरे की पहचान करे जहाँ पे युरोप वाजियों को सर्वोत्तम शोरा और अफीम प्राप्त होता था कहां से प्राप्त होता था? शोरा और अफीम बिहार से प्राप्त होता था भारत में 1613 में अंग्रेजों ने अपनी पहली फेक्टरी कहां पे स्थापित की थी सूरत में स्थापित की थी जिस एक साशक ने East India Company को दिवानी प्रदान किया था, वो शहर था हुगली, बंगाल की फेक्ट्रियों में एक जो पूर्टगाली तवारा स्थापित की गए थी, वो शहर था शाहलम, दुधिय, एक दुधिय पर निर्मित भारत का बड़ा नगर है, मुंबई, जो युद्ध लड़े ते, सबसे पहले अंबर युद्ध, फिर प्लासी युद्ध, वंडीवाश, उसके बाद बकसर युद, अथारवी सधी में लड़े ये युद्ध थे, पूर्दिगालीों ने 14-98 में गोवा पर कबजा गिया था, भारत में यूरोपिय शक्तियों के सं तर्फ़धा दम सभी नहीं तो जो जो यह पिश्ली साल का प्रश्ण है मतलब प्रिविईस और क्वेशिन है तो उसमें आपको ओप्षन जो धिया गया को उसके साप सभी नहीं है भारत तक समुद्री मार की खोज की गई थी किस के द्वारा की गई थी भारत तक समुद्री मार की खोज पूर्टगालियों के द्वारा ब्रिटिशों ने भारत में सूरत में अपनी पहली फैक्टरी स्थापित करने की अनुमती किस से प्राप्त किया था जहां गीर से प्राप्त किया था भारत की समुद्री मार की खोश किस ने किया था वासको डिगामा ने किया था त्रीदिय करनाटक यूद जो की एंगलो फ्रेंच यूद था उसकी समापती की संधी से हुई थी पैरिस की संधी से हुई थी जब 17 माई 1498 में 17 में 1498 में वासको डिगामा कालिकट में उत्रा था तो किसने उसका स्वागत किया कालिकट में कालिकट की जो राज़ा थे जमूरिन उसने उसका स्वागत किया था नेक्स्ट पूर्दगालियों ने भारत में सर प्रथम कहां पे फैक्टरी स्थापित की थी किया था ब्रिटियें के साथ बेसीन की संदी East India Company के नेत्रे तुमें Robert Clive का उत्राधिकारी कौन था? Hastings था Robert Clive का उत्राधिकारी किसे भारत में पुर्दगाली सामराज्य का वास्त्विक संस्था पका जाता है Alphansos D. Albuquer को भारत में पुर्दगाली सामराज्य का वास्तविक संस्था पका जाता है अल्भुकर के नाम से याद रखे हमेशा पूछ जाने वाले क्वेशन है भारत में इस्ट इनिया कंपनी का पहला गवर्नर जनरल कौन था वारन हैस्टिंग था गोवा दमन और दीव का इस्ट इनिया कंपनी कब स्थापित हुई थी 1448 में स्थापित हुई थी ब्रिटिस इस्ट इनिया कंपनी इस्थापित हुई थी 1802 में और fratics हुई थी 1664 में ठीक है नेक्स चैप्टर है दूसरा चैप्टर है सामाजिक धार्मिक आंदोलन सामाजिक धार्मिक आंदोलन से जितने भी वनडे वाले question बन जाते हैं जितने भी fact question होते हैं सारे fact question में आपर cover किया जाएगा आध्वनि भारत में हिंदु धर में पहला सुधार आंदोरन कौन सा था ब्रह्म समाज था ब्रह्म समाज का उद्देश क्या था एकेश्वरवाद का प्रचार करना मुख्यता किसके प्रयाश से सतीप्रता का उन्मूलन हुआ था राजा नाम मोहन राइस के प्रयाश से सतीप्रता का उन्मूलन यंग बेंगल मुव्मेंट युगा बंगाल आंदोलन की नेता कौन थे? हेंडरी वीवेंड रोजियो थे थियोसोफिकल सोसाइटी ने भारत में कब और कहां पे मुख्य कारयाले इस्थापित किया था? 1882 में अंडियार में किया था किसी समय महात्मा गांधी के सहयोगी रह चुके पर उनसे अलग हो करके एक आमूल परिवर्दनवादी आंदोलन जिसका नाम आत्म सम्मान आंदोलन था चलाने वाले कौन थे? ईवी रामा स्वामी नायकर थे 1829 इस्वे में सती प्रथा का उन्मूलन किसके द्वारा किया गया था? लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा स्वामी वेकनन का मूल नाम किया था? नरेंजर नाथ दध था 19 शदी में जोतीवा फूले के सत्य शोदक समाज ने क्या प्रयास किया था? दमभी ब्रामभडो तथा उनके अवसरवादी धर्म ग्रंथों से नीची जातियों की रक्षा सत्य शोदक समाज में ये प्रयास किया था 1873 में सत्य शोदक समाजी की इस्थापना की गय थी किसके द्वारा? जोतीवा फूले के द्वारा किस धर्म सुधारग की मृत्यों भारत के बाहर हुई थी? राजराम मुहनराई की मृत्यों भारत के बाहर हुई थी सत्यात प्रकाश पुस्तक के लेका कौन थे? दयानन सरस्वती, रामकिष्ण मिशन की स्थापना विवेका नन्ने किया था वहावी आंदुरन का मुख्य केंज था पटना भारत में दासप्रथा को कब अवैद घोशित किया गया था 1843 में अवैद घोशित किया गया था भारत में अंग्रीजी सिक्षा किसके द्वारा लागो की गई थी विल्यम बेंटिक की द्वारा वेदों में संपून सच्चाई नहीं था यह वैक्या की गई किसके द्वारा स्वामी दयानन के द्वारा महारास्ट का सुकराद किसे कहा जाता है महादेव गोविंद रनाडे को महारास्ट का सुकराद कहा जाता है स्वामी विवेका नंद किस स्थान पर हुई धार्मिक संभीलन से प्रसिद हुए थे शिकागो में जो संभीलन हुआ था उसमें प्रशिद हुए थे विवेका नंद राजाराम मोहन राय ने अपनी औसाधारण काम की खादिर भारती इतिहास में अपनी पहचान बनाई किसे कहा जाता है, राजराम मोहन राय को, कन्या कुमारी का रॉक मेमोरियल किसके दलिए समर्पित है, स्वामी विवेका नंद के लिए समर्पित है, कन्या कुमारी का रॉक मेमोरियल, स्वामी दयानस रस्वती का नाम क्या था, मूल शंकर, नेक्स्ट, भारत में उन्नीसवी स सदी का पुनर जागरण किस वर्ग तक सिमित था उनिस्वी सदी का पुनर जागरण उच्छे वर्ग तक सिमित था प्रात्ना समाज की स्थापना किसकी प्रेड़ना के फर्स रूप हुई थी केशो चंद्र सेन की राजा राम मोहन राय के इंग्लेंड जाने के पश्राद किस इसने ब्रह्म समाज की बागडोर समयाली थी राम चंद्रविद्या वागिष ने समयाली थी। राजा रा मोहन राय और डेविड हेयर किसके स्थापना से जूड़े हुए थे। कॉलेज के स्थापना से जुड़े हुए थे देवबन आंदोलन से जुड़े उस विद्वान का नाम बताए जिन्होंने स्वतंता आंदोलन में महत्वपूर भूमिकानी भाई थी वो है अबुलकलाम आजाद शार्दा मड़ी कौन थी रामकिष्ण परभंस की पत्नी थी रा इसवी सधी के उत्रार्द में नव हिंदुवाद याने नियो हिंदोईज्म के सरबथम प्रतिनिधी कौन थे स्वामी विवेकानन थे देव समाज का संस्थापा कौन था शिव नारायन अगनिहोतरी राधा स्वामी सत्संग के संस्थापा कौन थे शिव दयाल साहब पार् कि विवा की नियुनुतम आयू निधारित की थी कितने वर्ष? 14 वर्ष. तहजीव उल एक लाख के रचनाकार कौन है? सेद एहमत खां. किसने कहा था अच्छा सासन स्वाशासन का इस्थापन नहीं है? ये कहा था स्वामी दयानन सरस्वती ने. वेदो की ओर लोटो ये नारा किसने दिया था? दयानन सरस्वती ने. प्रातन समाज की संस्थापख है आत्मराम पांडूरंग. किस व्यक्ति ने सरपिथम स्वरार सब्द का प्रयो किया और हिंदी को राष्ट भासा माना था? स्वामी दयानन सरस्वती ने. किस वर्ष को सरपिथम पश्चिमी सभःता ने प्रभावित किया था सिक्षित हिंदू मध्यमवर को पस्चिमी सभिता ने प्रभावित किया था M.C. शीतलवाड V.N. राव और अल्लादे कृष्ण स्वामी अयर प्रख्या सदस से थे मदरास लेबर यूनियन के एहमदिया कादियाईनी आंदोन जो कि 1899 में हुआ था ये किसने प्रारम किया था मिर्जा गुलाम एहमद ने किया था नेक्स चेप्टर है जातिकत जनजातिय किसान मजदूर आंदोलन भारत के रास्ट पतियों में से कौन ट्रेड यूनियन आंदोलन से संबंद रहा था वीवी गिरी वल्लभाई पतेल को सरदार की उपाधी उनकी कुशल संगठन छमता के कारण किस आंदोलन के दोरान दी गई थी बार्दोली सत्यागरा के समय में उनको वल्लभाई पतेल को सरदार की उपाधी दी गई थी बार्दोली सत्यागरा जो की 1928 को हुआ था बार्दोली सत्यागरा का नेत्र तो किस ने किया था वल्लभाय पटेल ने किया था किस वाइसराई के साशनकाल में पहली फैक्टरी अधनियम पारित किया गया था लॉड रिबन के साशनकाल में पहला फैक्टरी अधनियम पारित किया गया था किस प्रदेश में ब्रिटिस के विरुध बिर्सा मुंडा का संचालन रहा था छोटा नागपूर में वाईकुम सत्यागरा कहां पे चलाए गया था कीरल भी चलाए गया था पहली बार किस कारखाना अधिनियम में बच्चों की सुरक्षा के उपाई के प्रावधान किये गये थे वो अधिनियम था भारतिय कारखाना अधिनियम 1881 पहली बार किस कारखाना अधिनियम के तहट महिला मज़दूरों की सुरक्षा सुनिश्रिद की गई थी? भायरते कारखाना अधिनियम 1891 में आधोनेक योग का मनु किसे कहा जाता है? आधोनेक योग का मनु कहा जाता है बीयार अमबेडिकर को महाराश्ट के एक महार परिवार के संबन में महार परिवार से संबन रखने वाले बियार अम्बेटकर का जन्म वस्तूत कहां पर हुआ था जहां उनके पिता जी राम जी मालो जी सुवेदार मेजर के पदपर कार्य थे वो था महुच्छावनी कहां पर यह है मध्यप्रदेश में बियर अम्बीटकर की पढ़ाई लिखाई किसने में किसने बड़ा सायोग किया था बड़ोदा के महराज ने किया था उनकी पढ़ाई लिखाई में सायोग अखिल भारतिय व्यापार संग कॉंग्रेस यानि AIT UC का प्रथम अध्यक्ष कौन था लाला राजपत राय थे 1899 से 1900 की मुंडा करांती के नेता कौन था बिर्सा मुंडा था उनकी नाम पे करांती थी अखिल भारतिय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षा किसने की थी स्वामी सहजा रन ने किया था 1855 में संथालों ने किस अंग्रेज कमांडर को हराय था अंग्रेजों ने मेजर बरो को हराय था बंबई में अखिल भारतिया व्यापार संग कॉंग्रेस की इस्थापना कब हुई थी? 1920 में हुई थी मुंडाओन ने विद्रोख खड़ा किया था 1895 में ट्रेड यूनियन आंदोलन के क्रांतिकारी चन का समय क्या था? 1926 से 49 था हो विद्रो गब हुआ था? हो विद्रो हुआ था 1820 से 21 के दोरान 1908 के छोटा नागपूर काश्ट अधिनियम ने रोक लगाई थी बेठे बेगारी पर रोक लगाई थी मानो बली प्रथा का निशेद करने के कारण अंग्रेजों के विरुद विरुद करने वारी जन जाती का नाम क्या है? खोंड जन जाती थी वो कम्योनिस्ट इंटरनेशनल का सदस से बननी वाला पहला भारती है कौन था? एम एन रोय था महात्मा गांधी के नेत्रितों में चलाए गया चंपारण का नील सत्यागरा 1917 में कौन था? नील उत्पादा क्रिशकों के द्वारा तीन कठिया प्रथा के विरुद हुए जलाए गया था सत्यागरा बिर्सा मुंडा का कारे छेद्र कौन सा था? राची था किसके द्वारा मंदिरों में प्रवेश की अधिकार की मांग प्रस्तुती के कारण 1899 में तिरूने वल्ली में भयंकर दंगे हुए थे? नाडार द्वारा के द्वारा मंदिरों में? नाडार की द्वारा महरास्ट में रामोसी कृषक जढ़ था? किसने इस्थापित किया था? वासुदे बलबंत फढ़के ने किया था? अवद की एका अंदोलन का उद्देश क्या था? सरकार को लगान देना बंद करना नाई धोबी बंद समाजिक बहिशकार का एक रूप था जो कि 1919 में किसानों द्वारा प्रताप कर जिले में चलाए गया था चोटा नागपूर जंजाते विद्रो कब हुआ था? अठारा सो बीस में हुआ था गान्दी का चमपारण सत्यागरा किस से जुड़ा था? तिनकठिया से उल्गुलान ये महा विद्रो उल्गुलान किस से जुड़ा था? बिरसा मुंडा से खैरवार आदिवासी आंदोलन कब हुआ था? अठारा सो चोहतर में मोपला आंदोलन 1921 में मालबार में हुआ था? गुलामगिरी का लेखक जो दिवा फूले हैं पागलपन थे विद्रो वस्तोता एक विद्रो था गारो का गारुजंजाती का कौन सी घटना महारास्ट में गठी थोई थी? भेल विद्रो महारास्ट में हुआ था? नील आंदोलन का जमकर की समर्थन करने वाले हिंदू पैट्रियोट का संपादक थे हरिशन्द मुखर नेक्स्ट चेप्टर भारत का स्वतंता अंदोलन 1857 की विद्रो की समय भारत का गवर्नर जर्नर लॉट डलहौजी था 1857 की विद्रो में किसने सबसे पहला बलिदान दिया था? मंगल पांडे ने 1857 में कार्णपूर में सैनिकों का नित्रित्व तात्या टोपे ने किया था 1857 का विद्रो की शक्ति का सबसे महत्वपूर तत्व था हिंदू मुस्लिम एक था रानी लक्ष्मिवाई का मूल नाम था मनी कर्णी का भारत के सिक्षित मध्यमवर्ग के लोग 1857 की क्रांती में तठस्त रहे थे 1857 में अंग्रेजी सामराजे के विरुद पंजाब में नामधारी सीखों ने सशस्त्र विद्रो किया था बिहार में 1857 की नेता कूवर सिंग का दिहान थुआ था 9 मई 1858 में अंग्रेजी भारतिय सेना में चर्बी वाले कार्टूतों से चलने वाली एन्फिल्ड राइफल कब शामिल हुई थी जनवरी 1857 में कौन सा आयोग 1857 का विद्रो दवन के बाद भारतिय फौज के नव संगठन से संबनती थे पीला आयोग 1857 के विद्रो को मिर्जा गालिब में देखा था 1857 के विद्रो को किस उर्दो कभी ने देखा था मिर्जा गालिब ने 1857 के विद्रो में अंग्रेजी का सबसे कटर दुश्मन था मौलवी एहमदुल्ला शाह जगदीशपूर के राजा थे कुवर से 1857 के विद्रो का नित्रत व बिहार में कुवर सिंग ने किया था 1857 की करांती के समय बीटेन की प्रधार मंती लॉड पामस्टन थे 1857 के विद्रो के संदर में तात्या टोपे उसके मित्र ने धोखा दिया और जिसे की अंग्रेजु द्वारा बंदी बना करके मार दिया गया था वो थे तात्या टोपे 1857 के विद्रो के संदर में किसे उसके मित्र ने धोखा दिया था तात्या टोपे को दिया था और जिसे कि अंग्रेज, दोवारा बंदी बना करके मार दिया गया वो है तात्याटो पे चितार गड़ 1857 की विद्रों से प्रभावित नहीं था Whisky जैकोन प्रभावित नहीं था 1857 की विद्रों से तो चितार गड़ नहीं था 1857 की विद्रो के दौरान दिल्ली में विद्रो का सैन्य नेत्रित्व बक्त खाने किया था सरपथम किसने 1857 की विद्रो के तुरंद बाद इसे एक रास्टर विद्रो के संग्या दी थी Benjamin Disraeli ने कहा दिया था डिजराईली ने 1857 की विद्रो के तुरंद बाद इसे एक रास्टर विद्रो की संग्या दी 1857 की क्रांती के संबन में किसने कहा था कि ये विद्रो भारत की स्वतनता के लिए सू नियूजित यूद था ये कहा था विडि सावर करने जाती आधार पर 1857 की विद्रो की दमन में अंग्रीजों का सहयोग करने वाले थे सी, गोर्खा और पठान किसी 1857 की विद्रो की सबसे कमजोर कड़ी के रूप में देखा जाता है बहादुशा द्वितिय को 1857 की विद्रों की और सफलता के बाद बहादुशाद द्वितिय को रंगू निर्वासित कर दिया गया था कैम्प बिल बिटिस सिनापती था जिसकी 1857 की विद्रों को दबाने में महत्वपूर भूमिका थी मेरट में विद्रों आरंब हुआ था 10 में 1857 को 1857 का विद्रों कहां से प्रारंब हुआ था मेरट से प्रारंब हुआ था सबसे पहले और इस विद्रों का ततकालीन कारण था चर्बी वाले कार्तूसों का प्रयोग आरब करना वो पहला भारती सिपाही कौन था जिसने की चर्वी वाले कार्तूस का प्रयोग करने से इंकार कर दिया था मंगल पांडी थे मंगल पांडी जिसने अकेले 1857 की विद्रों में सुत्रपात किया था वो संबंदित थे 34 वी नेटिव इंपेंट्री से बेगम हजरत महल ने 1857 की विद्रों का नेत्रित और लखनों में किया था 1857 का विद्रों मुख्यत असफल रहा था किसी सामान योजन और केंडर संगठन की कमे की वज़े से ये असफल रहा था 1857 की विद्रों को एक सड़ियंत्री के संग्या दी थी जिम्स आउट्रम वर डबलू टेलर ने साहुकार और जमीनदार ने 1857 की विद्रों में भाग नहीं लिया था 1857 में लॉट कैनिंग इलाहबाद को आपातकालीन मुख्याले बनाय था किसने लॉट कैनिंग ने बनाय था इलाहबाद को गुटकरी विद्रों 1844 में हुआ था इसका केंद्र था कोलहापूर 1857 की वरेली विद्रों का नेता कौन था खान बहादूर था आजादी की पहली लड़ाई 1857 में किसने भाग नहीं लिया था नरंपंथी उधारवादी चरण से जितने प्रशन फूसे जाते हैं वो प्रशन है जाता है उधारवादी चरण भारते रास्टे कॉंग्रेस की पहली बैठा किस सहर में हुई थी? बंबई में कॉंग्रेसी नेताओं में से किसको भारत का महान व्रिध व्यक्ति यानि Grand Old Man of India खा जाता है? दादभाई नौरोजी को किस गवर्नर जनल के कारेकाल के दोरान भारते रास्टे कॉंग्रेस बनी थी? लौट डफरिन के कारेकाल में भारते विश्विद्याले अधिनियम 1904 किस वाइस राय के काल में पारित हुआ था? लौट करजन के भारते सिविल सेवा यानि ICS में चुने गए पहले भारतिया का नाम था सतेंद नाट टैगोर इंडियन नेशनल कॉंग्रेस के संस्थापग थे एलन ओक्टोवियन हियों हर्मिट ओफ शिमला किसे खा जाता है? एवो हियों को खा जाता है वो कौन सा प्रथम भारते था? जो कि ब्रेटिस संसथ के लिए निर्वास्चित हुआ था? वो थे दादा भाई नौरोजी भारते राज़्टे कॉंग्रेस का प्रथम अधिवेशन लगभग आखरी समय पर पूना से बंबई स्थान आंतित किया गया क्यों किया गया था पूना से बंबई? पूना में हैजा फैलने के कारण संयूजर्ग कॉंग्रेस की प्रथम अधिवेशन का इस्थान पूना से बंबई बदलने पर विवश हुए थे पूना में हैजा फैलने के कारण A nation in the making नामा कुस्ता किस ने लिखे थी? प्रथम भारत ने लड़ा था वो थे दादा भाय नौरो जी किस ने कहां था? कॉंग्रेस पतन के लिए लड़करा रही है मेरी सबसे बड़ी अभिलाशा जब तक मैं भारत में हूँ कॉंग्रेस की सांतिपूर सहमापती में सयोग करूँगा अधिक्तम नरमपंथी नेता शहरी छेतर से थे 1905 में बंगाल विभाजन की सवाइस राय ने किया था? लड़करजन ने किया था 1905 में बंगाल का विभाजन भारतिरास्टे कॉंग्रेस की इस थापना 1885 में हुई थी किसने इंडियन नेशनल कॉंग्रेस की नरम दलीय राजनिती की विवस्था विवस्थित आलोचना, New Lamps for Old सिर्शक लेखों की स्रिंखला में किया था अरविंद घोश ने किया था मदरास महाजन सभा की इस थापना की गई थी 1884 में भारते रास्टे कॉंग्रेस की 1905 की बनारस अधिवेशन की अध्यक्ष कौन थे? गोपाल किशन गोखले भारते रास्टे कॉंग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? W.C. बैनर जी थे भारते रास्टे कॉंग्रेस के पहले अध्यक्ष अब आते हैं नेक्स चैप्टर पे अगला चैप्टर है गरम पंती चरड़ भारते रास्टे कॉंग्रेस की सबसे पहली महिला अध्यक कौन थी? एनी बेसिंड थी 1905 की बंगाल विभाजन के समय वाइस राय लौट करजन थे गदर पार्टी के एक प्रमुक नेता थे हरदियाल किसने गाड़ी पर ये मान करके बंफेका था कि उसमें मुझफर पूर के नियाएधिश किंग्स फोर्ड बैठे थे खोदी राम बोस और प्रफोल चाकी स्वराज मेरा जन्मसित अधिकार है और मैं इसे ले करके रहूँगा ये काता बाल गंगा धर्दिलक ने मारले मिंटो रिफॉर्म्स को किस वर्ष में प्रस्तूत किया गया था 1909 में भारते परिशत अधनियम 1909 का सर्विग्रा नाम क्या है मारले मिंटो सुधार संब्रदाइक निर्वाचन छेत्रों की परिती की शुरुबात भारत में किसके दवारा हुई थी 1909 का मारले मिंटो रिफॉर्म्स के दवारा हुई थी भारत में गरम दली आंदोलन का पिता किसे कहा जाता है भारत में गरम दली आंदोलन का पिता कहा जाता है बाल गंगा धर्ति लगो कौन पहले एक क्रांतिकारी थे जो कि बाद में एक योगी और दार्शनिक बन गये थे अरविंद घोष पहले करांतिकारी थे बाद में योगी और दार्शनिक बन गये 1909 में मैडम भीका जी कामा पैरिस में कौन से समचार पत्र प्रकाशित करती थी Patriot समचार पत्र का नाम है Patriot भारत में मुस्लिम लिग के स्थापना 1906 में हुई थी 1916 में बदरास में होम रूल मूव्मिंट की प्रवर्टा कौन थे एनी बेसरिन थी बाल गंगा धर तेलक द्वारा शुरू की गई सापताहिक पत्र का कौन थी केसरी शेरी पंजाब किसका उपनाम है लाला लाजपतर राय का कॉंग्रिस लीक समझोता जो की एक लखनो समझोते के नाम से जाना जाता है 1906 में हुआ था इसका दूरगा में परिणाम क्या हुआ था भारत का विभाजन और पाकिस्तान का निर्वार भारती इतिहास में 1912 का इतिहासिक महत्व क्या था राजधानी का कोलकाथा से दिल्ली स्थाना आंतर अनुशीलन समीती संबध है किससे वीडी सावरकर से किस गवणार जनरल ने 1911 में भारत की राजधानी कोलकाथा से दिल्ली स्थाना आतर करने की घोशना की लोड हार्डिंग ने किया अल हिलाल समचार पत्रकिस की द्वारा रास्टेता की प्रचार के लिए शुरू किया गया था अबुल कलाम आजादने की द्वारा पंजाब कीस्टी का किताब दिया जाता है लाला लाजपत राय को भायरते रास्टे कॉंग्रेस का प्रथाम विभाजन हुआ था 1907 में मुस्लिम लिग के स्थापना का श्रिया जाता है सली मुल्ला को महरास्ट में गरपती उत्सो आरम करने का श्रिया जाता है बालगंगा धर्तिल को स्वदेशी आंदोलन शुरू किया गया था बंगाल विभाजन के विरूध के रूप में बंगाल विभाजन के विरूध विरूध विद्रोग का नेत्र तो किसने किया था सुरेंदनाद बैनरजे ने किया था 1907 के कॉंग्रिस के सुर्वत अधिवेशन की अध्यक्षा किसने की थी? डॉक्टर रास विहारी घोस ने. अनुशीनल समीती थी एक रांतिकारी संगठन. किसने कहा था कॉंग्रिस आंदोलन ना तो लोगो द्वारा प्रेरित था, नहीं ये उनके द्वारा सूचा गया, योजना बद किया गया था. ये कहा था लालाज बत रहे. निश्क्रिय विद्रो यानि पैसिफ रसिटेंस के सिधान्द का प्रतिपादा किसने किया था? अर्विंद घोस ने किया था. बंगाल 1905 में विभाजित हुआ, जिसके विरूद के फल सरूप ये पुना एकिकरित हुआ था, कब 1911 में. यूद के समय भारत के रक्षा के कानून के प्रावधानों को, जिसे 1915 में पंजाब की गदर के विरूद इस्तेमाल किया गया था, शान्ती के समय भी जारी रखा जाहा था, किसके समय में, लॉड हार्डिंग में. 1906 में मिंटू से शिमला में मिले मुसलिमानों के सिस्टम अंडल ने प्रात्मा की, कि मुसलिमानों के लिए प्रिथक निर्वाचन वर्ग हो. बंगाल का विभाजन हुआ 15 अगस्त 1905 को, किस नेता ने 1906 में कलकत्ता कॉंग्रेस अधिवेशन के अध्यक्षता की थी? दादभाई नौरोजी, भारते रास्टे आंदोलन गरम पंतियों के प्रभाव धीन आया 1906 के बाद, 1908 में बाल गंगा धर तिलक को जेल हुई थी 6 वर्ष के लिए, बिहार बंगाल से अलग हुआ था 1912 में, होम रूल आंदोलन भारत के स्वतनता संग्राम के एक नई की आरम का ध्योतक था, क्योंकि इसने देश के सामने स्वसाशन सर्फ गवर्मेंट की एक ठोस यूजना रखे गदर पार्टी के स्थापना हुई थी 1913 में, किसने औल इंडिया मुस्लिम लिग के स्थापना की थी, नवाब सलिमुल्ला खाने, गदर क्रांती छिडने का सबसे महतुपूर कारर था, प्रथम विश्यूद का शुरू होना, किस अधिवेशन में होम रूल समर्थक अपनी कि भारते रास्टे कॉंग्रिस के विरुद, अनुने, विने और विरुद की राजनेती का दोश लगाया था, बाल गंगधर ती लगने लगाया था, रास्टे कॉंग्रिस के विरुद, नेक्स्ट क्रेशन है, किस भारते रास्टे आंदोरन का सिर्ष, गीत, वंदे मात्रम बना स्वदेश एंदोरन का अधिवाधियोवा उदारवाधियों के पुर्नर-मिलन की प्रक्रिया में प्रमुक शिल्पि कौन था एनी बेसेंट किसी भारत्य और शांती के जनक की रूप में जाना जाता है और शांती के रूप में बालगंगदर तेलग को जाना जाता है 1915-16 में Home Rule League आरम की गई थी किसके नेत्रितों में? तिलक और एरिवेसेंट के नेत्रितों में राश्टी आंदुरन की अवधी में जिस घटना में मदभेट के बीज बोई और अंत्रता देश का विभाजन कराए गया था वो विधान सभाव में मुस्लमानों के लिए प्रिथक निर्वाचन छेत्रों वा इस्थानों का आरक्षर था अभिनो भारत नामक अंग्रेज विरोज संगठन की स्थापना की थी वीडी सावरकर ने इसने मुहमद अली जिन्ना को हिंदो मुस्लिम एकता का दूद कहा जाता है कहा था सरुजनी नाइडू ने कहा था लाल बाल पाल त्री गुट का कौन व्यक्ति भारते रास्टे कॉंग्रेज का अध्यक्ष हुआ था लाला लाजपत राय हुए थे मुस्लिम लीग का प्रथम अध्यक्ष कौन था आगा खा गीता रहसे नामा ग्रंथ किसके द्वारा लिखा गया था बाल गंगा धर तिलक द्वारा कौन सनेता कॉंग्रेज के गरम दल से संबंदी था अर्विंद घोश कामा गाटा मारू कनाडा की यात्रा पर निकाला गया एक जहाज था कामा गाटा मारू कौंग्रेज की प्रास्ना और याचिका की नीती अंतो गत्वा समाप्त हो गई बाल गंगा धर तिलक के नित्रतों में वो कौन था जो कि काकोरी सड़ियंत कमांड में फांसी की सजा से बज़िया था वो थे चंदर सेखा राजाद नेक्स चेप्टर गांधी यूग महात्म गांधी ने सत्यागरा क्रिया विधी सबसे पहले कहां विप्रस्तूत की थी चमपारण में अंग्रेज पुलिस अफसर कैप्टेन सांडर्स किसके दवारा गोली से मारा गया था भगत सिंग के दवारा जय हिंद का नारा सुबास चंद्रबोस ने दिया था किस वर्ग में मुस्लिम लीग ने एक प्रिथक रास्टे का संकल्प स्विकार किया था पाकिस्तान प्रस्ताओं को 1940 में 1947 के बाद किस राजे को भारत संग में सैनिक कारेवाई द्वारा बल पूरुवक मिलाए गया था हैदरबाद को किस ने कहा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आ जादी दूँगा सुबाद चंडर बोस ने कहा था देश बंतु की उपादी संबंदी थे चितरंजन दास से सियार दास से कॉंग्रेस का 1929 का अधिवेशन जिसमें पूर्ण स्वराज का लक्ष घोशित किया था वो कहां पर हुआ था लाहोर अधिवेशन में किया गया था पूर्ण स्वराज की मांग लक्ष रखा गया था कॉंग्रिस में भारत छोड़ों आंदोर्ण का प्रस्ताव किस वर्ष पारित किया 1942 में सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापूर में दिल्ली चलो का नारा दिया था 1943 में और सयोग आंदोर्ण को क्यों निलंबित कर दिया गया था 4-4 में हुई हिंसा घटना के कारण 1919 में जलिया वाला भाग घट्या कारण कहां पर हुआ था अमरित सर में नमक सत्यागरा हुई थी 1930 में प्रारम हुई थी किस कृत्य के कारण भागर सिंग राजगुरु और सुकदेव को 23 मार्ष 1931 में फांसी दे दी गई थी 1928 में लाहोर में सांडर्स की हध्या के कारण किस अधिनियम के तहत बिना मुकद्मा और दोशिधी के ही विधी नयायाले ने किसी भी वेक्ति को कैद करने का प्राधिकार सरकार को दिया था वो अधिनियम है 1929 का रॉलेट अधिनियम नेक्स्ट क्रेश्चन है गांधी रिवीन समझवाथा पांच मार्स 1931 हुई थी किसे संबंदी था ये? सविने अवग्य हंदोलन से स्वतंत्र भारत के प्रथा महा राजिपाल गवर्नर जर्रेनल कौन थे? किस अधिनियम में पहली बार भारत के लिए संगिय संरशना प्रस्तुत की गई? 1935 के अधिनियम में भारत के लिए संगिय संरशना प्रस्तुत की गई थी काकोरी, ट्रेन, डकेती, कांड के नायक कौन थे? रामप्रसाद, बिस्मिल 1919 की अधिनियम में द्वैस शासन धार्णा को जिस व्यक्ति ने परिचित कराया था वो कौन थे? चेम्स फोर्ड थे 1949 में पहली बार महात्मा गांधी ने देशी राज में नियंती जन संगर शराने की विशेस तक्निक को अपनाया उन्होंने अपने एक निकट सहयोगी को सत्यागरा करने की इजाज़त दी वो निकट सहयोगी कौन था? राजकोर्ट में वल्लब भाई किस आंदूलन में महात्मा गांधी ने भूक हर्थाल को एक हतियार की रूप में पहली बार प्रयोग किया था? 1918 की एहमदाबाद मील मजदूर हर्थाल जलिया वला बाग में गोली चलाने का अदेश दिया था? डायर ने महात्मा गांधी को सरप्रथम रास्ट पिता किस ने कहा था? सुबास चंद्रपूर्स ने कहा था? क्रिप्स मिशन के असफल होने का सबसे महत्वपूर कारड था क्रिप्स का ग्रहन करने या छोड़ देने वाला दिस्टिकोर भारते रास्टे कोंग्रेस के सबसे अधिक समय तक अध्यक्ष कौन रहे थे? अबूल कलाम आजाद जब 15 अगस 1947 को भारत ने अपनी पहली आजादी का जश्न मनाय था तम महत्मा गांदी कहां पे थे? कुलकाता में थे भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन किस योजना की तहत हुआ था? माउंट बेटन योजना की तहत हुआ था महत्मा गांदी की हत्या कब हुई थी? 30 जनवरी 1948 को कौन सा भारती है? स्वतन भारत का पहला गवर्नर जनरल बना था? सी राजगुपालाचारी है काईदे आजम किसे कहा जाता है? काईदे आजम कहा जाता है जिन्ना को गांदी जी किस गोल में सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे? दुएतिय गोल में सम्मेलन में अज सयोग आंदोलन शुरू करने के समय भारत के वाइसराय चेम्स वोट थे भारतिय स्वतंता अंदोलन के दोरान, चर्चित पुस्तग, इंडिया फॉर इंडियन्स के लेखा कौन है? इंडिया फॉर इंडियन्स के लेखा के चित्रंजन्दास, जनरल माइको डायर की हत्या किस ने की थी? उद्धम सिंग ने किया था, साइमन कमिशन का भारत में आगमर 1928 में हुआ था, भारते कम्यूनिस्ट पार्टी का अस्तित्व 1921 में आया था, महात्मा गांदी के राजनेते गुरू थे, गोपाल किष्ण गोखले, सारे जहां से अच्छा हिंदू सुता के रशनाकार है, एक के लेखा कौन है, रशनाकार है, महात्मा गांदी, नेक्स्ट, दांडी यात्रा में गांदी जी ने कितनी दूरी तै करके नमक का विरूद किया था, 240 किलो मेटर की दूरी तै करके, गांदी जी ने किस कानून को काला कानून कहा था, रॉलेट एक्ट को गांदी जी ने काल कानून कहा था चंपार सत्यागरा के दोरान महात्मा गांदी के साथ कौन शामिल थे राजिन प्रिशाद व अनुग्रह नारायन सिंग शामिल थे स्वराज पाटे के स्थापना हुई थी 1923 में कॉंग्रेस का प्रथम विभाजन 1907 के सूरत अधिवेशन में हुआ था इस वहा मुंबई में 1918 में मुंबई ये दिवेशन में किसे लोप्रिय नाम लाल कुर्ती के रूप में जाना जाता है खुदाई खित्मतगारों को भारते रास्टे कॉंग्रेस 1947 में देश की विभाजन पर सहमत हो गई देश का मुखे कारण क्या था कॉंग्रेस बड़े पेमाने पर सांप्रदाइक दंगों को टालना जाती थी 1909 में पंजाब में हुए क्रूर अत्याचारों के विरोल स्वरू ब्रिटिस सरकार के प्राप्त सर की उपाधी किसने लोटा दी थी ब्रिटिस सरकार से जो प्राप्त हुई थी रवी नाट टैगोर ने वापस कर दिया था स्वधन्ता प्राप्ती के समय महात्मा गांधी कॉंग्रेस के सदस से नहीं थे जलिया वाला बाके नर संखार के समय भारत का वाइस राय लॉट चेंस फोर्ड था जवाहल लाल नहरू दुबार लिखी गए पुस्तक थी डिसकवरी ओफ इंडिया नहरू रिपोर्ट को अंतिम रूप से अगस्ट 1928 में आयोजे सर्वधलिया सम्मेलन में स्विकार किया गया था इस सम्मेलन की अध्यक्षता किस ने की थी? डॉक्टर अंसारी ने किया था 1923 में शितरंजन दास और मोतिलाल नहरू ने कहां पे स्वराजपाटे की स्थापना की थी? एलाहबाद में स्वराजपाटे की स्थापना की थी बिटिश सरकार ने पहली बार ये घोशना की कि उनकी मनशा भारत में धीरे धीरे एक उत्तरदाई सरकार बनाने की है किस गोशना के द्वारा अगस्त 1917 गोशना के द्वारा चौरी चौरा नामक प्रसित इस्थल कहां पर है गोरकपूर में है किस ने कहा था मध्यरात्रे के टकोर पर जब संसार सोता है भारत अपने जीवन वा सोतंता के लिए जाग उठेगा ये कहा था जवाहलाल नहरु ने गांधी जी भारते रास्टे कॉंग्रेस के अध्यश कितनी बार बने थे एक बार बने थे इन कलाब जिंदाबाद का नारा भाकत सिंग ने दिया था इंडिया लिबरल फेडरेशन की इस्थापना एसन बैनर जी ने किया था दक्षिर अफ्रिका में महात्मा गांधी दवार प्रकाशित पत्रिका का नाम था इंडियन ओपिनियन सविने अवग्या अंदूरन 1930 की पराकास्टा में गांधी जी ने किसके साथ समझोता पर हास्ताक्षर किये थे लौड इर्विन की समझोते के साथ जैसे इर्विन समझोता कहते हैं 1932 में अखिल भारती हरिजन संग के संथापा कौन थे महात्मा गांधी थे नेक्स क्वेशन है ओक्टूबर कहाँ पे यानि सिंगापूर में 21 ओक्टूबर 1943 को स्वतंत्र भारत की आजाद हिंद फौस सरकार की घोशना की गई थी भारती स्वतंत्र संग्राम के दौरान साइमन कमीशन की नियुक्ती किस उद्देश्री के लिए हुई थी साइमन कमीशन की नियुक्ती हुई थी 1919 की सुधारू की प्रग्रती की समिक्षा के लिए भारत छोड़ो आंदोलन की समय इंग्लेयन का प्रधान मंति चर्चिल था 1947 के भारते रास्टे कॉंग्रेस के दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता राजिन प्रशाद में किया था भारते रास्टे कॉंग्रेस का 1938 का अधिवेशन हरीपूरा में हुआ था 1927 की बटलर कमिटी का उद्देश था भारते सरकारत था देशी राज्यों के भी संबंधों को सुधारना करो या मरो यानि डू और डाई का नारा दिया था महात्मा गांधी ने किसने भारते रास्टे कॉंग्रेस के कराची अधिवेशन के अध्यक्षता के थी वल्ला भाई पटेल ने किया था कराची अधिवेशन 1931 में हुआ था भारत में साइमन कमिशन के वहिसकार का मुख्य कारड था सभी सदस से अंग्रेश थे इसलिए भारत में द्वैध शासन प्रारम किया गया था मॉन्टेग्यू चेंस फोर्ट के द्वारा किया गया था 1919 में किस आंदोरन में सरदार वल्ल भाई पटेल ने मुख्य भूमी का निभाई थी बारदोली सत्यागरा में किसने असयोग आंदोरन के द्वरान विदेशी कपड़ों को जलाया जाना एक निस्ठुर बरबादी बताया था रविना टैगोर ने भारत छोड़ोप्रस्ताओं का आलेख बनाया था महात्मा गांधि ने भारत की सवतनता अनुदोलन के द्वरान महात्मा गांधी द्वरा इस्थापे सावर मती आस्रम किस नगर्ज के बाहर एस्थित था एहम गडवाध के बाहर एस्थित है त्रिपूरी संकट की समाप्ति के बाद कॉंग्रेस का अध्यक्ष राजिन प्रिशात को चुना गया किस ने सुझाओ दिया था कि स्वतनता प्राप्ति के बाद भारती रास्टे कॉंग्रेस को समाप्त कर दिया जाए महात्मा गांधी ने भायते रास्टे कॉंग्रेस के त्रिपूरी सम्मेलन में 1939 में सुबाश शन्रबोज को कॉंग्रेस का अध्यक चुना गया था ये त्रिपूरी कहां पे है जबलपूर में है महत्मा गांधी दश्रे अफ्रेका से भारत किस वर्ष में लोटे उन्नीस सब पंद्रमे गांधी जी के मृत्यों पर किस ने कहा कि हमारे जीवन से प्रकाश चला गया जवालला नैरू ने कहा फिनिक्स फॉर्म किस थापना किस ने की थी महत्मा गांधी ने किया था फिनिक्स फॉर्म किस थापना इनकलाब का नारा मुहम्मद एकबाल ने दिया था कवी एक बाल जिन्होंने सारे जहां से अच्छा लिखा भारत के किस स्थान से संबन दीत हैं पंजाब से मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस मनाय था 1949 को 1937 में चुनावों में कॉंग्रेस द्वारा बहुमत प्राप्त प्रांतों की संख्या थी 6 भारते मुस्लमानों के प्रिथक राजी के लिए पाकिस्तान शब्द का सबसे पहले पाकिस्तान सब्द का प्रयोग किस ने किया था चौदरी रहमत अली ने भारते राश्टे कॉंग्रेस का वश 1939 में लाहोर अदिवेशन जिसमें अंग्रेजों ने पूर्ण स्वतनता पाने का संकल्प अंगिकरित किया था किसकी अध्यक्षता में हुआ था जवाहलला नहरूप की अदिवेशन में हुआ था लाहोर अदिवेशन 1946 में बनी अंतरिम सरकार में राजिन प्रिशाद के पास कौन सा विभाग था खादेवक रिशे विभाग 1949 में कॉंग्रेस को छोड़ने के पस्चाद सुबास चंडर बोस ने किस दल की स्थापना की फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की 1946 में गठित अंतरिम कैबिनेट की अध्यक्षता किस ने किया था जवाहल लाल नहरु ने किस ने प्रसेश चिटगाउं श्रस्त्रागार धावे को आयोजित किया था सोरसेन ने किया था हंटर आयोग की न्युक्ति की गई थी भारत की विभाजन का बालकन प्लान किस भारते रश्टे वजटी नेता ने जर्मनी और ब्रिटेन की वीश युत्तो को ऐसे इश्वय-प्रदद आवसर की रूप में देखा था जिसमें कि भारतियों को उस इस्थिती का अपने हित में लाब उठाने का मौका मिला हो थे सुभाश चंद्र बोस इश्वरदत अवसर के रूप में देखा भारतियों को उस इस्थिती का अपने हित में लाब उठाने का मौका मिला सुभाष चंद्रबोस को किसने कहा था कि मेरी पीट पर किया जाने वाला प्रहार ब्रिटिस सामराजी के ताबूत में एक किल सिद्ध होगी ये कहा था लालालाज पत्रा है किसके कारा सारवजनिक रोश की लहर उबरी जिसके फॉल्स रूप जलिया वाला बाग में ब्रिटिस द्वारा जन संखार की घटना घटी थी दिरॉलिट एक्ट के कारण पुस्तक दे स्टोरी ओफ दे इंटेगरेशन ओफ दे इंडियन अस्टेट्स किसने लिखा है वीपी मैनन ने लिखा है दे स्टोरी ओफ दे इंटेगरेशन ओफ दे इंडियन अस्टेट्स 1922 के पुना समझोते के साथ किसका सीधा संबन था भारतिय दलित वरका भारतिय सोतिनता संखरश के दोरान किसने फ्री इंडियन लीजन नामक सेना बनाई थी सुबाश शंडर भोस ने 1928 में हिंदुस्तान सोसलिस्ट रिपब्लिकन एसोशियेशन यानी HSRA के स्थापना कहां पे हुई थी दिल्ली में जलिया वला भाग में प्रदर्शन के लिए क्यों लोग जमा हुए थे किचलू और सत्यपाल के बंदी बनाए जाने के विरोध के प्रदर्शन के लिए जलिया वला भाग में प्रदर्शन के लिए लोग जुटे हुए थे 1942 के आंदोलन में डॉक्टर राजिन प्रिशाद को किस जेल में कैद रखा गया था बांकिपूर जेल में जय प्रकास नारायन किस पार्टी से जुड़े हुए थे सोस्लिस्ट पार्टी से भारत छोड़ो आंदोलन का प्रारम हुआ था 9 अगस्त 1942 को वो व्यक्ति जिसने की 4 अप्रैल 1919 को दिल्ली की जामा मस्जीद के प्रवर्चन मंच से हिंदू-मुसलिम एकता पर भाशर दिया था वो थे शद्धानन रॉलिट एक्ट का लक्ष क्या था बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाना और मुकदमों की सुनवाई संचित प्रक्रिया से करना ब्रिटिस सरकार ने महात्म गान्धी को जो उपाधी दी थी और जिससे उन्होंने अस्योग आंदोलन से वापस कर दिया था अस्योग आंदोलन में वो उपाधी थी कैसरे हिंद व्यक्तिकर सत्याग्रह में बिनोबा भावें को प्रथम सत्याग्रही चुना गया था दूसरा सत्याग्रही किसको चुना गया था पंडी जवाहलाल नहरो को सरदार वल्लबा भावाई पटेल के नेत्रितों में शुरू हुए बार्दोली सत्याग्रह की मांग मुख्य मांग क्या थी नई बढ़ी हुई लगान दर की वापसी भारत के लिए एक डोमेनियन इस्टेट कॉन्सिटूशन के प्रारोप यानि ट्राफ्टिंग और डोमेनियन इस्टेट कॉन्सिटूशन का प्रथम प्रयाज किसकी प्रतिक्रिया में किया गया था मॉन्टेग्यू चेम्सफोर सुधार की कौन सा गोल में सम्मेलन राउंट टेवल कॉन्टरेंस 1922 में हुआ था तीसरा गोल में सम्मेलन हुआ था 1922 में इसके बाद सारे चेप्ट्र आपके खतम होते हैं अब आधुनिक भारत के विविद को हम लोग अबर करेंगे विविद से बहुत सारे क्रेशन बन जाते हैं आनन्द वंडे के एक्जावनेशन में प्रतम भारतिय नोबेल पुरसकार विजेता थे रविदना टैगोर हमारा रास्ट्य गीत वंदे मात्रम कहां से संकलित है आनन्द मट से भारत की रास्ट्य पंचांक किस समवत पर अधारित है शक समवत पर दिल्ली में केंदे सचिवाले के उत्तरी और दक्षी खंडों का वास्तोवित कौन सा था एडवर्ड लूटियंस भारत की शासन विवस्था में पहली बार प्रतनी थी एवं लोगप्रिय तत्व को समाविस्ट करने का प्रयास किस माध्यम से किया गया अठारा सो बानबे का भारतिय परिशत अधिनियम के माध्यम से किया गया किस फिली शहर के रुपांकन में एकॉन शामिल था एड़वर्ड एड़वर्ड लूटियंस और एड़वर्ड बेकर एफ एस ग्राउंड से और एंगग इसमें 1898 में बनारस में सिंट्र हिंदू कॉलेज इस्थापित किया था जो कि बार में बनारस हिंदू विश्व विश्व चैंड यालेग का केंद्र बन गया एव्हेसे लिए बभारत के राष्ट ध्वच का डिजाइन तयार किया था मैडम विका जी का माने देव वसपन्यासे के रश्णाकार एं कि शरत चंद चटुपाद्या Can देवदास के रचनकार कौन है शरचंद चड़ुपाध्याई चित्रा के कौन है रवेना टैगोर प्रेम पचीसी के रचनकार प्रेम चंदर है चुदित पाशाड हंग्री स्टोंस की रचिता कौन है रवेना टैगोर विश्व इतिहास की जलक यानि ग्लिम्स ओफ वर्ल्ड हिस्ट्री के रचैता है जवाहल लाल नहरू 27 दिसंबर 1911 में पहली बाद जनगर्मन कहां पे गाये गया था कोलकाता में भारत में पहला समचार पत्न किसने शुरू किया था जेम्स हिक्की ने किया था दिवील्स ओफ हिस्ट्री नामक पुस्तक के लेखा कौन थे राम मनोहर लोहिया पोस्ट ओफिस के लेखक है रविना टैगोर किसे इस पात का चौकटा इस पात का चौकटा याने अस्टेल फ्रेम की संग्या दी गई गई थी आईसीयस को भारतिय नागरिक सेवा को गोदान किसकी रशना है गोदान है प्रेम चंद्री की रशना भारत भारती की रशनकार है मैथली शरड़ गुप्त सेडलर आयोक का संबन किस से था सिक्षा से था ब्रिटिस ने भारत में प्रांतिया स्वायत याने प्रोविंसियल और्ट्रोम में कब से लागो कर दिया था भारत सरकार अधियां 1935 से लागो कर दिया था किलाफत आंदोरन का आरम किया था अली बंदू ने भारत में सिविल सेवाओं का सुत्रपात किस ने किया था लौट कार्निवालिस ने अमरित बाजार पत्तिका के इस्थापना किये थी शेशिर कुमार घोस ने जंडागेत किसने लिखा श्यामलाल गुपता पारशद ने नागरिक सेवाओं याने सिविल सर्विसेस के लिए प्रतियोगी परिशा ब्रणाली को सिध्धांतत स्विकार किया गया 1800 तिरपन में किस अधिनियम के तहट लौट कार्निवाल इसको अपने काउंसिल के फैसले को रद्द करने का अधिकार मिला था 1786 के एक्ट पे उपन्यास दुर्गेश नंदिनी के लेखक हैं बंकीम चंद चैटर जी किस एक्ट के द्वारा भारत की गवर्नर जनरल को आध्यादेश यानि ओर्डियनस जारी करने का शक्तिपदान की गई किस एक्ट के द्वारा इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 के द्वारा किस ने सरप्रथम प्रेस संसर्शिप लागो किया था वेलेज लीने कौन भारत में मुस्लमानों की उच्च सिक्षा के लिए पत प्रदर्शक बने हमेशा पुछ जाने वाले क्वेशन है ये सब एहमद खाने सर सेद एहमद खाने किसकी अंतरगर्थ भारत में सरप्रथम सरवोच नयाले की स्थापन हुई थी रेगुलेटिंग एक 7073 के दो अंतरगर्थ पत्रकार के कर्तव्यों का निर्वहन करते हुए जेल जाने वाले प्रथम भारतिये कौन थे बालगंगा धर्तिलग स्वतंत्र भारत का अंतिम गवनर्ण जनरल राजगोपालाचारी थे भारत स्वतंत्र भारत का गोदान और गवन दोनों एक ही लेखकी रशना है उन लेखक है मुनशी प्रईम चेंद्र बिएचियो यानि बनारस हिंदो विश्व विद्याले पुस्तक किसने लिखी थी? मदन मोहन मालविया ने लिखी थी गिल्टी मैन ओफ इंडियास पार्टीशन पुस्तक किसने लिखी? डॉक्टर राम मोहनलू यानि किस विद्रो को बंकीम चंदचेटर जी ने अपने उपन्यास आनन्द मठ में उलेक कर प्रसिद किया था? सन्यासी विद्रो को Lecturers from Columbia to Almora किस एक की अनुभवों पर आधारी थे? स्वामी विवेकर नंद की अनुभवव पर आधारी थे? Montague Chems Ford की रिपोर्ट आधार बनी है भारा सरकार अधिनियम उननीसोंनीस की 1854 की वुड विग्यपती यानि वुड्स डस्पैच में अभिवेक्त सिक्षा का लक्ष था भारत में पाश्चात संस्कृती का विस्तार 1842 में क्रिप समिशन का एक महत्वपूर पहलू था दुविते विश्यूद के तुरंत पश्चात भारत संग के स्थापना करना और उसे डोमेनियन पदप्रदान करना 1935 के भारत अधिनियम याने इंडिया एक्ट द्वारा प्रस्तावित फेडरल यूनियन में राजसी प्रांतों को शामिल करने के पीछे अंग्रेजी की असली मन्षा क्या थी? अंग्रेजी की असली मन्षा थी राष्चवादी नेताओं के साम्राजिवादी विरोधो सिधानतों को विरोधी सिधानतों को व्यरत करने के लिए राजाओं का इस्तिमाल करना राश्टवादी नेताओं के सामराजवादी विरूधी इसे धानतों को व्यर्थ करने के लिए राजाओं का इस्तेमाल करना 1935 के भारस अधिनियम, 1935 के इंडिया एकद्वारा प्रस्तावित फेडरल यूनियन में राशी प्रांतों को शामिल करने के पीछे यही मंद्शा थी अंगरे जुकी भारत में विभाजन को टालने का अंतिम अवसर समाप्त हो गया था क्याबिनेट मिशन को औस्विकार करने के साथ थी गोल्डन थ्रेश होल्ड नामक कविता संग्रह की रचाईता कौन है? सरोजनी नाइडू है गोल्डन थ्रेश होल्ड की रचाईता बारत में ब्रीटेनी के सभी समयधानिक प्रयोगों में सबसे कम समय तक चला था 1909 का इंडियन काउंसिल एक्ट लौड मैकाले संबन दी थे अंग्रेजी सिक्षा से किस ने सुबह आजादी नामक कविता लिखी है? फैज एहमद फैज ने लिका है भारत में प्रथम तीन विश्विद्याले कलकत्ता विश्विद्याले, मद्राश विश्विद्याले, बंबई विश्विद्याले इन तीन विश्व विद्याले को भारत में किस वर्ष इस्थापना हुई थी, 1857 में इस्थापना हुई थी किस ने सोम प्रकास नामक समचार पतर शुरू किया था इश्व चंद विद्यासागे ने सोम प्रकास स्थार्ट किया था सारे ही रेलवे के इदम पसंदिता प्रश्ण है किस अधिनिया ने भारत वासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाए था इंडियन काउंसिल एट 1861 एक्सट के आगे रास्टिया अंदोल्न की महत्वपूर तिथियां को कबर करेंगे और इसके बाद रास्टियां वाल्ट भात पर इंडिय एग्जामिने शने स्ने हरी के था उरने वाले हैं पहले तिथियां भायरते रास्टे कॉंग्रेस की स्थापना 1885 में हुई बंगाल का विभाजन हुआ 1905 में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई 1906 में प्रत्थम विश्युद हुआ 1914 से 18 तक महत्मगानी द्वारा चंपारण में आंदोलन हुआ 1917 में जलिया वाला भाग हत्याका 1919 में हुआ खिलाफत आंदोलन 1920 में हुआ असर्युग आंदोलन 1920 से 22 के दोरान हुआ बीच में चौरी-चौरा कांट हुआ था 1922 में साइमन कमिश्यर की नियुक्ति हुई 1927 में लाला लाजपत्राई की बृत्य हुई 1928 में कौंग्रिस दोरा पूर्य सतिंता की मांग सवी ने अवग्या अंदोलन हुआ 1930 में 1930 में प्रत्थम गोल में सम्मेलन हुआ था भारत छोडो अंदोलन हुआ 8 अगस्त 1942 को कृप्स मिशन का अगमन हुआ 1942 में आजारहिंद फोजक की स्थापना हुई 1943 में, cabinet mission का आगमन हुआ 1946 में, नौ सेना का विद्रो हुआ 12 फरवरी 1946 को भारत के विभाजन की माउंट बेटन योजना 3 जून 1947 में, जिसे 3 जून घोशना भी कहते हैं, 3 जून योजना भारतिय स्वतंतर प्राप्ति हुई थी 15 अगस्त 1947 को महत्मा गांदी की हत्या हुई 30 जनवरी 1948 को देशी रियासतों का भारत में विले हुआ 1948 से पचास में भारतिय गरतंतर हुआ 26 जनवरी 1950 को इसके बाद विश्व इतिहास के सारे इंपोर्टेंट तथ्यों को प्रमुक तथ्यों को इसमें कवर किया जाएगा सौर पंचांग किस देश की देन है? सौर पंचांग मिस्र की देन है मिस्र के विशाल पिरामिट का निर्माण किस ने करवाए था? समराट खुर्फू ने घीजा में कराए था मिस्र के राजय को क्या कहा जाता है? फराओ कहा जाता है, चीन की सभेता को किस नाम से जाना जाता है, पेली नदी घाटी सभेता के नाम से जाना जाता है, पतंग उडाने का कला सरपिता किस ने विक्सित किया था, चीन का रास्टपति किसे कहा जाता है, सन्यात सेन को कहा जाता है, चीनी करांती का नेता कौन था, सन्यात सेन था एशिया का मरीज किसे कहा जाता है चीन को कहा जाता है एशिया का मरीज यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है चीन को और यूरोप का मरीज कहा जाता है तुर्कों को चीन के बकसर आंदोरन का नेता कौन था चीन के बकसर आंदोरन होई थी चीन में यूरोपिय पुनर्जागरड कहां से शुरू हुआ था इटली से शुरू हुआ था इटली का कौन सा नगर पुनर्जागरड केंद्र था फ्लोरेंस फ्लोरेंस पुनर्जागरड का केंद्र था पुनर्जागरड का मुख्य लक्षर क्या था तार्किवाद तारकेकवाद एवं मानवबाद, पुनर जागरड का मुख्य लक्ष था, तारकेकवाद वा मानवबाद, पुनर जागरड का बौधिक अर्थ क्या है, आंदोलन है, फाजिस्म का उधे कहां पर हुआ था, एटली में हुआ था, फाजिस्म का जनक किसे माना जाता है, मुसोली का जनक, धर्म सुधार आंदुलन का, धर्म सुधार आंदुलन का जनक किसे कहा जाता है, मार्टिन लूथर किंग को जो कि जर्मनी के थे, अमेरिका के मूल निवासियों को क्या कहा जाता है, रेड इंडियन कहा जाता है, अमेरिका के मूल निवासियों को, अमेरिका को पूर् पूर्ण रूप से दास प्रथा का अंत किस ने कराया अबराहम लिंकन ने फ्रांसिसी क्रांती से पूर्व फ्रांस में कैसी विवस्था थी सामन्ती विवस्था थी फ्रांसिसी सामेवाद का जनक माना जाता है सेंट साइमन को फ्रांस की राज्ज करांती हुई थी 1789 में 1789 में फ्रांस की राज्ज में करांती हुई थी राज्ज करांती नेपोलियन फ्रांस का समराट कब बना था? नेपोलियन फ्रांस का समराट बना था 1804 में सरपिथम रास्टरबाद कहां पे विक्सित हुआ था? फ्रांस में लिक्सित हुआ था आधुनिक फ्रांस का निर्माता किसे कहा जाता है नेपोलियन बोना पार्ट को कहा जाता है वाटरलू का युद्ध किनकिन के बीच रड़ा गया था नेपोलियन और मिस्र रास्टो के बीच में रड़ा गया था सामिवाद का जनक वोल्शेविक क्रांती के नेता थे लेनिन रूस का अंतिम जार कौन था निकोलस दुवेतिय रूस में नई आर्थिक नेती किसने लागोगी रूस में नई आर्थिक नेती लेनिन ने 1921 में लागोगी आधुनिक रूस का निर्मातक किसे कहा जाता है स्टालिन को सरपितम और द्योगी करांती कहां पे हुई थी इंग्लेंड में हुई थी गुलाबो का यूद कहां पे हुआ इंग्लेंड में मैंगना कार्टा क्या था मेंगना कार्टा सर्व साधार्णों के अधिकारों का घोशना पत्र था नाजिवाद का उद्ध कहां पे हुआ था जर्मनी में नाजिवाद का जनक कौन था हिटलर था नाजिवाद किस था अपना हिटलर निकप की 1920 में की हिटलर की आत्मकथा का क्या नाम है मीन कैंफ जर्मनी की आर्थिक रास्टवादी का पिता किसे माना जाता है फ्रेडरिक लिस्ट को माना जाता है जर्मनी की आर्थिक रास्टवादी का पिता कार्ल मार्क्स कहा कनिवासी था कार्ल मार्क्स जर्मनी कनिवासी था दुनिया के मजदूर एक हो इसका नारा किस ने दिया था? कार्ल माक्स ने दिया था वेग्यानिक समाजवात का संस्थापा कौन था? वेग्यानिक समाजवात का संस्थापा कार्ल माक्स थे मेसोपोटामिया के स्थापना कहां पे विक्सित हुई थी? मेसोपोटामिया की सभ्यता कहां पे विक्सित हुए एराक मे मेसोपोटामिया के देव मंदिर को क्या कहते हैं जिगुरत कहते हैं सीसे का सरप्रथम प्रयोग हुआ था मेसोपोटामिया में हजरत मुहम्मद के बचपन का नाम अमीन था 24 सितंबर 622 को हजरत मुहम्मद के मक्का से मदीना की यात्रा को किस नाम से जाना जाता है हिजरी समवत या मुस्लिम समवत के नाम से जाना जाता है पैगंबर साहब को कहां पे दफनाए गया मदीना में दफनाए गया पैगम्बर के उत्रादिकारी को कहा जाता है खलीफा पैगम्बर की सिक्षाओं का संग्रह किस ग्रंत में है कुरान ग्रंत में है जापान में आधुने की करड़ की प्रक्रिया की शुरुवात किस ने की थी मूत सुहितों ने की थी जापान को किस नाम से संबोधिय किया जाता है पीत आतं के नाम से जापान ने रूस को हराय था 1905 में दुविदर विश्यूद के दोरान जापान के किन नगरों पर अडू बम गिराए गए थे हिरोशेमा और नागसाकी में गिराए गए थे दुविदर विश्यूद का ततकाली कारण था जर्मनी का पोलेंड पर आक्रमर दुविदर विश्यूद कब हुआ था 1939 से 45 के बीच में हुआ था दुविदर विश्यूद में जर्मनी की पराजे का श्रिय किसे दिया जाता है जर्मनी की पराजे का श्रिय रूस को दिया जाता है पक्की सड़की बनाने की विधि कहां पर विक्सित हुई थी? स्कॉट लैंड में खुले द्वार की नीती के प्रतिपादक जॉन हे थे प्रिशांत महासागर का नामकरण किस ने किया था? इस पे निवासी मेगलन ने किया था प्रिशांत महासागर का नामकरण समुन्दी मार्ग में संपूर्ण विश्व का चक्कर लगाने वाला व्यक्ति था मेगलन सौचूहो की अपेक्षा एक सिंग का साशन उद्दम है ये किस ने कहा था? वाट लेयर ने कहा था कि सौचूहो की अपेक्षा एक सिंग का साशन उद्दम है और इसके साथी आपकी पूरे पूरे रिवीजन फैक्टरी से मॉडरन हिस्ट्री को हमने कवर किया इसके मिसलेनी इसको कवर किया और वाल्ड हिस्ट्री के जो क्वर्शन पूछे जाते हैं सारी वन डेक एजामनेशन के लिए बहुत ज़्यादा यूस्फूल है मसे से फटा-फट रिवीजन करिए और इसके बाहर कुछ करने की जरुवत नहीं है सारे कुछ निया पे कवर हो जाएंगे और बाकी जहां से क्वर्शन हो सकते हैं वो आपने स्टार्टिंग में लूस्टिंग रिगरा पढ़ाई होगा तो इसके बाद इसको आपको विजन करिए सारे चीजे बहुत ही इसली कवर हो जाएगी त्यार हो जाएगी और बिल्कुल सारे फेक्टर जो है यही ज़ा पुछाते हैं और ऐसे ही पुछाते हैं इस कराव जैसे कि मैंने आपको बदै कि आप परिक्षावाड़ को कर सकते हैं जिसमें कि आपको प्रिवियर सरे के पुरे क्वर्शन कवर हो जाते हैं तो आज की सेशन बस इतना ही बाई thank you so much